वो क्या करते थे उससे पहले?
पढ़ाई करते थे, पॉलिटेक्निक का तैयारी करते थे। करे बाबा कब रखबा हो अपन हथवा हमारा ऊपर बाबा कब रखबा।
क्या गाना था भाई, एक लाइन।
हम्म कि पढ़े न जाइब पढ़ाई कोचिंग क्लास करे के।
शादी करने का क्या विचार है?
कि शादी तो करना ही है।
नमस्कार, मैं अमित चौरसिया और आप देख रहे हैं नालन्दा दस्तक। आज हम मौजूद हैं बिहार की राजधानी पटना में। पटना में हम एक ऐसे शख्स के पास मौजूद हैं जिनको बिहार के हर एक छोटे बड़े लोग अच्छे से जानते हैं। नाम है भोजपुरी सुपरस्टार गुंजन सिंह। मैं अपने चैनल के खास कार्यक्रम सफ़लता की कहानी आपकी जुबानी का आज पहला एपिसोड है और गुंजन भैया से हम जानेंगे कि ये इस मुकाम तक कैसे पहुँचे हैं। गुंजन भैया, आप सबसे पहले आपको हमारे चैनल पर स्वागत है।
जय हो आप सब के के भगवान रूपी श्रोतागण के हम GunjanSingh पैर छू के प्रणाम करतनी, गोड़ लगातनी। और नया साल आने वाला है, इसके लिए भी आप सबके ढेर सारी शुभकामनाएं नया साल के। बताई भाई क्या पूछल चाहतनी?
भैया, मेरा आपसे सर्वप्रथम ये सवाल है कि आपने इतना बड़ा मुकाम हासिल किया है भोजपुरी फिल्म इंडस्ट्री में, आपको हर एक लोग सुनता है, आप इस मुकाम तक कैसे पहुँचे?
हम्म। सबसे पहले हम महादेव का दीवाना है और महादेव का गाना से ही मेरा करियर का शुरुआत हुआ है। बोल बम बोली कैसेट आया था देवघर का।
हम्म।
उस समय सीडी कैसेट बहुत बिकता था।
जी, उस समय सीडी का ही माहौल था, पेन ड्राइव वगैरह।
हाँ, उस समय सीडी बहुत बिकता था, तो उस समय लगभग हमारा कैसेट सवा लाख सीडी बिका था देवघर में, सवा लाख देवघर में।
सवा लाख।
तीन साल देवघर हम पैदल गए थे उससे पहले, और गए थे उस समय गाना नहीं गाते थे हम। वहाँ जाने के बाद फिर ऐसा हुआ कि मन किया गाना गाने का, कि गाना गाना चाहिए, महादेव से प्रार्थना किए और उसके जस्ट अगले साल कैसेट निकाले। फिर सबसे पहले जाके महादेव पर कैसेट चढ़ाए, सीडी कैसेट, और उसी साल इतना बड़ा हिट हो गया कि वो सवा लाख सीडी बिका और पूरे देवघर में नंबर वन हो गए।
उस उस दौरान आपको बहुत सारे मुसीबतों का सामना करना पड़ा होगा भैया, जैसे कि डायरेक्ट तो आप इस क्षेत्र में नहीं आए होंगे, उसके पहले भी आप पढ़ाई करते होंगे या फिर खेती वगैरह करते होंगे, क्या करते थे उससे पहले?
पढ़ाई करते थे, पॉलिटेक्निक का तैयारी करते थे हम पटना में।
हम्म हम्म।
उस समय भी थोड़ा बहुत गाते थे गांव में, नाटक में।
सत्यनारायण स्वामी की पूजा में, कोई भी छोटा मोटा फंक्शन होता था गांव में तो गाया करते थे उसमें।
हम्म।
उसके बाद फिर वैसे ही वैसे ही करते करते पटना में फिर पढ़ते पढ़ते गाते गाते फिर सीडी बनाने का हो गया मन की गाना गाया जाए। फिर महादेव का आशीर्वाद मिला और फिर उसके बाद लगातार जब तक सीडी बिका महादेव का गाना मतलब टॉप होते गया। फिर तो सारे गाने भक्ति, भोजपुरी, Maghi गाना सब हिट हो रहा है अभी, सबका आशीर्वाद।
भैया जो सबसे पहला गाना था आपका, जैसे बोल रहे हैं महादेव का हम पुजारी हैं, महादेव के महादेव का हमको प्यार मिला, तो वो कौन सा गाना था? थोड़ा सा गुनगुना दीजिए दो लाइन।
गाना ये था, हम्म, कि केतना के बनौले बनी और सुपर डुपर बाबा कब रखबा हो अपन हथवा हमारा ऊपर बाबा कब रखबा, जैती ऐती हमहूँ बम्बे बाबा हो जहाज से, अ देखले भर बानी बाकी चढ़ल नहीं खियाद से, अ कबल सीटी मारी हमरो किस्मत के कुकर बाबा कब रखबा हो अपन हथवा हमारा ऊपर बाबा कब रखबा।
भैया तो ये गाना सुपरस्टार हुआ था तो आपको कैसा लगता था कि अ, मतलब वहाँ पे तो आप पहला गाना सुपर सु, सुपर हिट हुआ था और उसके बाद बहुत सारे गाना सुपर हिट है सुपर हिट हुए हैं, तो दर्शकों का प्यार है, दर्शकों को क्या कहना चाहेंगे?
दर्शक हमारे लिए भगवान हैं और सच में उनके सिवा ये जो देखने वाले हैं, जो सुनते हैं, ये ठंडा हो, गर्मी हो, बरसात हो, गाना रिलीज होता है छः बजे सुबह में, साढ़े छः में, छः पंद्रह में, कभी चार पाँच बजे, इतने सुबह से भी लोग एक्टिव रहते हैं और गाना को सुनते हैं और इतना बड़ा गाना बना देते हैं, जैसे कि सैकड़ों गाना मेरा हिट होगा, ज़्यादा ही होगा। तो हर गाने को प्यार दिए हैं, तो दर्शक मेरे लिए भगवान है और हमेशा रहेंगे, ऐसे ही आशीर्वाद बनाए रखें।
<clears throat> दर्शकों का भैया को आशीर्वाद चाहिए। भैया जैसे कि आप गाना गाते हैं तो सिर्फ गाना ही गाते हैं या फिर फिल्म वगैरह का भी कुछ सीन है?
गाना गाते हैं, फिल्म भी बनाते हैं, दोनों काम है मेरा।
अब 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 तक कोई फिल्म वगैरह बनाया है या नहीं?
अभी तो कई फिल्में आ चुकी है, नसीब, उड़ान, खुददार, अभी आने वाली फिल्में नाइन एम पिस्टल, मिस्टर नौटंकी बाज।
ये सब आने वाले हैं अपकमिंग फिल्म है।
हाँ, नसीब आ चुकी है, खुददार और उड़ान, ये तीन पिक्चर रिलीज है जो टीवी पे भी अक्सर देते ही रहता है।
टीवी पे देता रहता है। भैया एक चीज़ और बताइए कि ये जो भोजपुरी फिल्म इंडस्ट्री है तो सिर्फ आप भोजपुरी फिल्म इंडस्ट्री के लिए ही काम करते हैं या फिर बॉलीवुड, हॉलीवुड, साउथ फिल्मों में भी आप काम करते हैं?
हम्म। हम्म। अरे अभी तो भोजपुरी के लिए ही कर रहे हैं, Maghi के लिए भी हम करना चाह रहे हैं, अभी करने वाले हैं, कहानी पे काम चल रहा है।
हम्म। हम्म।
Maghi पिक्चर, क्योंकि Maghi भाषा हमारा घर जो है मगही भाषा में ही पड़ता है, नवादा में भवनपुर पड़ता है, आप लोग जानते ही हैं।
हम्म हम्म हम्म। जी।
जब एक गाना हम गाए थे ककोलत के झरना वाला,
हाँ, वो बहुत सुपर हिट हुआ था, इसको एक बार सुना दीजिए।
हाँ हम कि तोरे खातिर अब जीना है रनिया, आ तोरे खातिर अब मरना गे, आ चल बिहार नवादा घुमैबौ तोरा ककोलत के झरना गे। तो इस गाने में अपने गांव का नाम पहली बार लिए थे और इतना बड़ा हिट हो गया गाना लगभग।
अच्छा, ये भी सुपर हिट हुआ था भोजपुरी में, Maghi का टच था थोड़ा सा।
हाँ हाँ, तो Maghi भाषा अपना गांव है ना, अपना भाषा है, तो भोजपुरी भी और Maghi दोनों बहन है, तो दोनों को हम लेकर चलते हैं।
हम्म हम्म।
दोनों भाषा में हम गाते हैं, हिंदी में भी गाते हैं, सैड सॉन्ग भी गाते हैं, भोजपुरी हो गया, Maghi हो गया, तो Maghi में भी फिल्म भी लेकर आ रहे हैं। हाँ,
भाई सैड सॉन्ग की आप बात कर रहे हैं, एक दो सैड सॉन्ग हमने भी सुना था, बहुत अच्छा था। एक ऐसा सैड सॉन्ग गाइए जो मतलब कि वो भी सुपर हिट के कगार पे पहुंचा या फिर सुपर हिट हुआ हो।
सैकड़ों हिट है सैड सॉन्ग भी। <clears throat> हम्म, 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 तोरा बिना दुनिया बिरान लागे गोरी रे, अजियते शरीरिया बेजान लागे गोरी रे, अजियते शरीरिया बेजान लागे गोरी रे, तोरा बिना दुनिया बिरान लागे गोरी रे। ये गाना काफ़ी हिट है, मतलब ऐसा कोई,
ये सैड सॉन्ग की बात कर रहे हैं।
हाँ सैड सॉन्ग में मतलब ऐसा कोई व्यक्ति नहीं होगा जो भोजपुरी या Maghi कोई भी हिंदी वाला भी सुना हुआ होगा।
हम्म हम्म। भैया एक और बता बात बताइए कि जैसे कि भोजपुरी फिल्म इंडस्ट्री को अश्लील गानों, जो अश्लील ऐसे ऐसे अश्लील गाने हैं उनको आप परिवार के बीच में नहीं सुन सकते हैं, उन कलाकारों को आप क्या कहना चाहेंगे?
हम्म। देखिए, हम तो गंदा गाते नहीं हैं और ना ही सुनना चाहते हैं गंदा।
हम्म
कुछ लोग हैं ऐसा जो गाते हैं, अभी भी गाते हैं, उनके लिए मुझे यही कहना है, गंदा गा के कोई फ़ायदा नहीं है, अच्छा गाना गाइए जिसका लॉन्ग लास्टिंग भी हो और सबके बीच सुना जा सके।
हम्म
जैसे हमने जो भी इधर गाना गाया है कभी गंदा नहीं गाया, हमने शुरू से ही नहीं गाया। एक मैट्रिक पास गाए थे मास्टर पे, तो वो, वो भी एक मतलब संदेश था टीचर के लिए, क्योंकि उस समय बहुत ज़्यादा ऐसा घटना हो रहा था।
हम्म। क्या क्या था उसको एक बार?
ऐसे तो गुरु भगवान के रूप होते हैं, लेकिन ऐसा इतना घटना हो रहा था जी, टीचर के साथ वो लड़की फरार हो गई, तो उसके साथ ही फरार हो गया, ट्यूशन पढ़ाने घर पे गया तो ये हो गया, तो वो हो गया।
हम्म
तो उस समय बहुत ज़्यादा घटना हो रहा था हमारे ज़िला में, खास करके नवादा ज़िला में भी और ज़्यादा हो रहा था।
हम्म नवादा में क्या गाना था भाई, एक लाइन।
हम्म कि पढ़े न जाइब पढ़ाई कोचिंग क्लास करे के, कि माई रे चुमा मांगे मस्टरवा मैट्रिक पास करे के। तो ये गाना गाने के बाद बहुत सुधार हुआ शिक्षक लोग में।
अच्छा।
और इस संदेश के लिए हम गाए थे, इसके लिए बहुत सारा एफ आई आर भी मेरे ऊपर हो गया था उस समय। लेकिन
अब पॉजिटिव मतलब कि मैसेज देना चाहते थे समाज में।
हमेशा हर अच्छा कार्य ही किए हैं जो कि जिससे देश का भला हो।
भैया आप इतने बड़े सुपरस्टार हैं तो स्वाभाविक सी बात है अभी शादी नहीं हुआ है तो शादी करने का क्या विचार है?
शादी तो करना ही है, कुंवारे थोड़ी रहना है।
हम्म। हाँ जी।
होगा सब, अब मतलब समय पे सब हो जाएगा जब <laughs> जनता जनार्दन के पहले ब्याह हो जाए सब भाई लोग के, ओकर बाद हमहूँ करब अब जल्दी।
महादेव चाहेंगे तो हो जाएगा। एक आप जो आपके बहुत करीबी जो दर्शक हैं भैया आपके लिए जी जान मतलब कि दे करके जैसे कि आप बोले कि चार बजे सुबह से गाना का इंतज़ार करते हैं, उन फैंस के लिए आप क्या कहेंगे जो आपके प्रशंसक हैं?
उनको यही कहेंगे कि अभी ठंडा के समय है, अगर मेहरारू है तो फिर तो कोई बात ही नहीं, अगर नहीं है तो अपना ख्याल रखें और अंदरे से गाना सुने, न्याली के अंदर से, कंबल के अंदर से।
हम्म। <laughs> अच्छा।
और ठंडा में अपना भी ख्याल रखें, अपने माता पिता का भी ख्याल रखें, पूरे परिवार का ख्याल रखें और अच्छा से ज़िंदगी जिएं।
अभी आप बिहार में हैं भैया, भारत में सुपरस्टार हैं, जब आपका नाम विदेशों में गूंजेगा तो आपको कैसा लगेगा?
अभी हमने कैसे गाना विदेश में भी सुना जाता है, यूट्यूब पे हम लोग सर्च करते हैं तो एक आता है कैटेगरिया, उसमें दिखाता है कहाँ कहाँ गाना सुना जा रहा है आपका।
हम्म। अच्छा।
तो ऑस्ट्रेलिया से लेके लगभग सत्रह कंट्री में लोग हम लोग का गाना सुनते हैं। भोजपुरी Maghi हमारे देश के आदमी कहाँ नहीं है, पूरे विश्व में फैले हुए हैं।
विश्व में, हाँ हाँ।
तो हर जगह लोग सुनता है गाना, और तो हर जगह हम लोग हैं और अच्छा लगता है। हम लोग का जो भाषा है वो अपना भाषा है, इसलिए हम लोग को अपना ही भाषा में काम करने में ज़्यादा मज़ा आ रहा है।
काम करने में बहुत मज़ा आ रहा है भैया को, और स्वाभाविक सी बात है कि अभी देश में है, विदेश में भी इनका गाना सुना जा रहा है। भैया आखिरी सवाल आपसे है कि आप हमारे चैनल के माध्यम से हमारे दर्शकों को और अपने प्रशंसकों को क्या कहना चाहेंगे?
अरे आपका ही चैनल है नालन्दा दस्तक, आगे बढ़े, हमारे तरफ से ढेर सारी शुभकामनाएं।
हम्म।
और आपका वहाँ क्या कहते हैं, इस्लामपुर खुददारगंज में रहते हैं, खुदागंज, उधर हम एक कार्यक्रम भी किए थे कुछ दिन पहले।
खुदागंज। हम्म। हाँ इसके हाँ इसके पहले किए थे।
हाँ, और ये भी उधर का ही है रोशन, बहुत अच्छा फैन है मेरा ये।
रोशन। हम्म। हम्म।
अ, हमेशा ये चार बजे वाला में भी है।
<laughs> अच्छा।
<laughs>
ये तो मेहंदी वगैरह से हाथ पे नाम भी लिखवाया था आपका, बहुत बड़ा फैन है आपका बहुत।
अरे बहुत हाँ बहुत अच्छा लड़का है ये।
हम्म।
तो आज हम बहुत बिजी शेड्यूल था, लेकिन फिर भी इसके ये बहुत दिन से कह रहा था हम नहीं आज तुम आ ही जाओ, आओ भाई मिल ही लेते हैं।
हम्म।
तो यही कहना चाहेंगे सब हमारे जितने भी फ़ैन हैं, नालंदा नवादा तो मेरा घर ही उधर है।
हम्म।
और मगह का जो गाना हम गा रहे हैं अभी, ये उनका अपना भाषा है उस ज़िला का।
हम्म।
नालंदा हो, नवादा हो, गया, जहानाबाद, शेखपुरा, लखीसराय, जमुई, जितना ज़िला है इधर, चाहे पूरा झारखंड, सब सुनता है Maghi भाषा, Maghi गाना और भोजपुरी गाना भी सुनता है।
हम्म हम्म हम्म।
तो हमारे लिए, हमारे तरफ से यही कहना है सब भाई लोग से कि सब लोग अच्छे से रहें और मस्त रहें, अपने काम को करते चलें और आगे बढ़ते चलें और देश का नाम रोशन करें और हमेशा भारत माता की जय का जयकारा लगाते रहें।
तो ये थे GunjanSingh जी, जिन्होंने बताया कि हम पहले पढ़ाई करते थे और उसके बाद हम भोजपुरी गाना गाए, बोलबम का वो गाना था, सुपर हिट हुआ था। वहाँ से हमको दर्शकों का प्यार मिला और आज हम इस मुकाम पे हैं कि ना ही केवल बिहार, ना ही केवल नवादा, बल्कि विदेशों में भी हमारे गाने को सुना जाता है और मुझे बहुत अच्छा लगता है। देश दुनिया की तमाम खबर देखने के लिए बने रहे हमारे साथ। कैमरामैन रंजू के साथ अमित चौरसिया, पटना।